हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके YouTube channel can learning point में। आज इस वीडियो में हम जो NIOS द्वारा ब्रिज कोर्स कराया जा रहा है उसकी फ़ाइल 526 तैयार कराएँगे। तो बने रहिए हमारे साथ, देखिए क्या क्या करना है इस फाइल में। ये फाइल 100 नंबर की होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर दिखाया गया है, ये फाइल का फ्रंट पेज है। आपका मुख्य पृष्ठ इस तरीके से तैयार करना है। सेवारत बीएड अध्यापकों के लिए राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIOS द्वारा संचालित प्रारंभिक शिक्षकों हेतु व्यावसायिक विकास कार्यक्रम ब्रिज कोर्स PDPET 526 कार्यालय कार्यशाला आधारित गतिविधियाँ खंड एक। इस तरीके से आप अपना तैयार कर लेंगे। यहाँ पर name, enrolment number, address, pin code, district, ये सब आपको फिल कर लेना है। तो ये आपके पास में कहीं बुक सेलर पर इस टाइप की लिखने के लिए कॉपी मिल जाएगी, वहाँ से आप खरीद सकते हैं या अपने हाथ से भी इसको क्रिएट कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, इसमें आपको शुरू में 526 जो फाइल है आपको चार पाठ योजनाएँ लिखनी होंगी। तो यहाँ पे पाठ योजना प्रथम देखिए दिखाया गया है, लिखेंगे शिक्षक प्रशिक्षु का नाम, नामांकन संख्या, विषय, कक्षा, विद्यालय, दिनांक, कालांश, समयावधि। तो यहाँ पे प्रकरण लिया गया है कविता के माध्यम से मात्राओं को सिखाना। सामान्य उद्देश्य लिखेंगे, छात्रों में भाषा के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों में भाषा संबंधी ज्ञान की अभिवृद्धि करना, छात्रों को भाषा की नवीन शैलियों से परिचित कराना। फिर इसके बाद विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे, छात्र वर्णमाला की मात्राओं को गीत गाकर प्रदर्शित करेंगे, छात्र मात्राओं को ठीक प्रकार से समझ सकेंगे।
ये विशिष्ट उद्देश्य चेंज हो जाएँगे हर एक पाठ्य योजना में और सामान्य उद्देश्य लगभग सेम रहते हैं। पूर्व ज्ञान हेडिंग लिखेंगे। छात्र वर्णमाला के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। सहायक सामग्री में लिखेंगे वर्णमाला, चार्ट, चौक, श्यामपट्ट, डस्टर इत्यादि। इसके बाद प्रस्तावना प्रश्न, ये क्या होते हैं, इसमें आपको प्रकरण निकलवाना होता है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है कि क्या आप वर्णमाला जानते हैं? तो छात्रों की क्रिया होगी हाँ। आ से क्या होता है? अनार। बड़ा आ से क्या होता है? आम। छात्रों इन मात्राओं को गाकर बताओ। तो यहाँ पर समस्या आएगी। इस तरीके से प्रस्तावना प्रश्न हो गए। अब उद्देश्य कथन में लिखेंगे आपको क्या कराना है। छात्रों को आज हम लोग गीत गवाकर मात्राओं का अध्ययन करेंगे या कराएँगे। इसके बाद प्रस्तुतिकरण, तो वीडियो ये बहुत ही लंबा हो जाएगा, इसलिए आप यहाँ से देख सकते हैं। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी ही बता दे रहा हूँ। श्यामपट्ट कार्य इसमें ये लिखेंगे। इसके बाद बोधात्मक प्रश्न, मूल्यांकन प्रश्न, छात्र क्रिया। इसके बाद लास्ट में लिख लेंगे मार्गदर्शक या पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर, शिक्षक, फिर शिशु शिक्षक के हस्ताक्षर। तो इस तरीके से आपका एक लेसन प्लान कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से आपको तीन और लेसन प्लान करने हैं। ये भाषा हिंदी का था। इसके बाद लेसन प्लान यानी कि पाठ्य योजना दो, जो कि आपकी गणित की है। जिस तरीके से पाठ्य योजना पहली तैयार की है उसी तरीके से सेम है, बस यहाँ पे सब्जेक्ट और प्रकरण चेंज हो जाएगा। सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे, सहायक सामग्री, इसके बाद पूर्व ज्ञान, प्रस्तावना प्रश्न, उद्देश्य कथन, बोधात्मक प्रश्न, फिर श्यामपट्ट कार्य आएगा, अभ्यास कार्य, फिर से लास्ट में लिखेंगे गृह कार्य के बाद लिख लेंगे मार्गदर्शक पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर, फिर शिशु फिर शिक्षु शिक्षक के हस्ताक्षर। इसके बाद पाठ्य योजना तीन देख लीजिए, सेम है सब, बस थोड़ा चेंज करना है सब्जेक्ट और प्रकरण। सामान्य उद्देश्य लिख लेंगे, विशिष्ट उद्देश्य, शिक्षण सामग्री, प्रस्तावना प्रश्न, स्पष्टीकरण, प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन, गृह कार्य और फिर से वही सब। इसके बाद पाठ्य योजना चार, ये विज्ञान से ली गई है। यहाँ प्रकरण है भौतिक परिवर्तन, सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य, सहायक सामग्री, प्रस्तावना प्रश्न, उद्देश्य कथन, प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन, गृह कार्य और लास्ट में मार्गदर्शक पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर, इधर पर फिर प्रशिक्षु शिक्षक के हस्ताक्षर। तो ये आपके चार लेसन प्लान कंप्लीट हो गए। फिर दूसरी गतिविधि यहाँ क्या है, पाठ्य योजनाओं पर आधारित हमको शिक्षण अधिगम सामग्री तैयार करनी है। जो पाठ्य योजना पहली हिंदी की बनाई थी उसकी ये शिक्षण सहायक सामग्री है, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। पाठ्य योजना दो पर आधारित शिक्षण अधिगम सामग्री, ये यहाँ पे आपको कंप्लीट फाइल मिलेगी, यहाँ से पूरी आप देखकर लिख सकते हैं। पाठ्य योजना तीन पर आधारित शिक्षण अधिगम सामग्री, यहाँ पर सूर्य ग्रहण दिखाया गया है, ये प्रकरण था पर्यावरण में। पाठ्य योजना चार पर आधारित शिक्षण अधिगम सामग्री। इसके बाद आपको इस पेज को आपको लास्ट में आपको लगाना है जब ये शिक्षण अधिगम सामग्री तैयार हो जाएगी। ये है स्वयं विकसित शिक्षण अधिगम सामग्री के लिए रेटिंग मापनी। यहाँ पर शिक्षकों का नाम, नामांकन संख्या, शिक्षण सामग्री का नाम, कक्षा जिसके लिए सहायक सामग्री बनाई गई है, सहायक सामग्री सामग्री का प्रकार, श्रव्य, देखने योग्य या दोनों। इस तरीके से आप यहाँ से देखकर अपनी फाइल कंप्लीट कर सकते हैं।
अब अगली गतिविधि आएगी विषय आधारित मूल्यांकन में पोर्टफोलियो का विकास। तो ये गतिविधि देखिए किस प्रकार से की गई है। पोर्टफोलियो फ़ाइल कवर ये इस तरीके से बनाई जाएगी। विद्यालय का नाम यहाँ लिखना है, यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गई है। यहाँ पे आप विद्यालय का नाम लिखेंगे जिस विद्यालय में ये बच्चा पढ़ रहा है। सत्र लिखेंगे, छात्र का नाम, जन्मतिथि, पिता का नाम, माता का नाम, पता, अभिभावक का मोबाइल नंबर। गणित विषय में पोर्टफोलियो का विकास तालिका, पोर्टफोलियो का रिकॉर्ड, छात्र का नाम, कक्षा, रिकॉर्डिंग परिणाम, पद फर्स्ट, पद सेकंड, पद थर्ड। इस तरीके से आप ये यहाँ से देखकर अपनी फ़ाइल कंप्लीट कर सकते हैं। गणितीय तार्किकता, गणितीय संप्रेषण, अभिवृत्ति एवं मनोभाव, यहाँ पे नोट लगाना है रिकॉर्डिंग परिणाम के मानक का अर्थ। फर्स्ट पद है उसका मतलब है सहयोग की उसमें आवश्यकता है। सेकंड में संतोषजनक प्रगति, थर्ड में उत्कृष्ट गति। इसके बाद इस फाइल में आपको प्रश्न पत्र तैयार करने हैं चार। पहला आपका हिंदी भाषा का करना है आपको। जैसे कि आप टीचर हैं तो आपने अपनी क्लास में बच्चों के जब पेपर होते हैं तो उसके लिए एक पेपर बनाया होगा, उसी टाइप का ही रहेगा। तो आप अपने हिसाब से पेपर तैयार कर सकते हैं। यहाँ से भी आप देख सकते हैं। ये हिंदी का पेपर है। इसके बाद प्रश्न पत्र क्रमांक दो, यहाँ पे गणित का पेपर बनाया गया है, इसको आप भी बना सकते हैं अपने हिसाब से। अब प्रश्न पत्र क्रमांक तीन, अब यहाँ पर विज्ञान का पेपर आपको ये दिखाया जा रहा है, आप यहाँ से देखकर लिख सकते हैं। इसके बाद प्रश्न पत्र क्रमांक चार, अब यहाँ पर कक्षा पाँच का हमारा पर्यावरण का ये पेपर दिखाया गया है, इसको भी आप यहाँ से देखकर लिख सकते हैं या अपने हिसाब से किसी बच्चे की किताब लेकर आप उसको वहाँ से पेपर बना सकते हैं। इसके बाद ये टेबल बनानी होगी, देख लीजिए। यहाँ पे फिर लास्ट में ये सब आपको लिखना होगा, ये दस में से प्राप्त अंक हैं। इसके बाद अगली गतिविधि होगी प्रक्रिया मूल्यांकन में भागीदारी। तो यहाँ से आप देख लीजिए, ये सारा मैटर आपको यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है। बच्चे कैसे सीखते हैं इसके बारे में लिखना आपको। बच्चों की अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाने एवं आकलन से प्राप्त नतीजों को दर्ज करने के लिए निम्न प्रपत्रों का प्रयोग किया जाता है। कौन-कौन से प्रपत्र होते हैं? शिक्षक डायरी, छात्र प्रोफाइल, छात्र का व्यक्तिगत वितरण, छात्र संचयी प्रपत्र, अधिगम उपलब्धि, सह संज्ञानात्मक पक्षों में प्रगति, परीक्षा में अंकों का विवरण, बच्चों का रचनात्मक कार्य, प्रगति पत्र। इसके बाद सतत आकलन हेतु ग्रेडिंग विधि। तो इस तरीके से आप यहाँ से देखकर अपनी फ़ाइल कंप्लीट कर लीजिए। अगर मैं एक एक चीज़ बताऊंगा तो फिर वीडियो बहुत ही बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी ही कर रहा हूँ। लास्ट में आप ये पेज लगा देंगे। यहाँ पर आपकी फ़ाइल कंप्लीट हो जाती है। और ये 526 कोर्स का पहली फ़ाइल थी अब इसके बाद 526 कोर्स की दूसरी फ़ाइल भी मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। इसके बाद 527 नंबर जो कि 200 नंबर का होना है, उसकी भी फ़ाइल कंप्लीट करके मैं आप लोगों को उसका भी वीडियो बना दूंगा। और ब्रिज कोर्स से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें। साथ ही साथ जो पेपर होंगे उनके लिए स्टडी मटेरियल भी, उनके भी वीडियो हम आपको इस चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।